हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर अंजली स्वागत करती हूँ मेरे चैनल आयरवेद तबीस ओफ लाइफ में कुछ आदतें जो स्पर्म काउंट को कम करती हैं और 80% लोगों को ये पता भी नहीं होता है कि इन आदतों का असर फर्टिलिटी पर पड़ता है बॉडी के टेंपरेचर की तुलना में स्कूरूटम का अंड़कोश का टेंपरेचर एक डिगरी कम होता है स्कूरूटम का टेंपरेचर बढ़ने से स्पर्म काउंट कम हो सकते हैं आज की lifestyle में बहुत सी आदते ऐसी होती हैं जो temperature को बढ़ाती है साथी stress का असर भी sperm count पर पढ़ता है आज के वीडियो में sperm count कम होने के कारण उसे बढ़ाने के कुछ नुस्खे हर वीडियो में आपसे बार बार बोलती हूँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए प्लीज मेरे चैनल आज़वेद तबेस आफ लाइफ को सब्सक्राइब कर लीजे जिससे नए नए healthy related वीडियो आप तक पहुचते रहें और bell icon प्रेस कर लीजे जिससे नए वीडियो का notification आप तक पहुच सके sperm count कम होने के कारण sperm या शुक्राणों जीवन चक्र को बनाए रखने के लिए सबसे जरूरी चीज है semen यानि वीरी के गुडवत्ता इस बात पर निर्भर करती है कि उपस्तित sperm की मात्रा कैसी है और quality कैसी है sperm की संख्या कम होने के oligospermia कहा जाता है आईए जानते हैं इसके पीछे कारण क्या है चोट किसी कारण से अनकोश में यानि स्कूरूटम में चोट लगने के कारण sperm पैदा करने वाले cells में खून का प्रवाब बंद हो जाता है और sperm का बनना कम हो जाता है body building supplement भी इसका कारण बनते है आजकल बहुत से लड़के young age में body बनाने की चक्र में आवशेक्ता से जादा supplements लेते हैं जबकि ये पाया गया है कि जादा body building supplement sperm count को कम कर देते हैं heat यानि घर्मी शरीर के sperm की घर्मी के प्रती बहुत समवेधन शीलता होती है कुछ research में ये बात सामने आई है कि जादा hot bathtub से या hot shower लेने से ऐसी समस्या का सामना करना पड़ता है चौथा radiation radiation के अधिक exposure से भी sperm count कम हो जाते हैं जो लोग ऐसी जगों पर काम करते हैं जहां अधिक radiation होता रहता है उनमें sperm count काफी कम हो जाता है और उसकी quality पर भी असर पड़ता है smoking smoking is injurious to health ये हमेशा लिखा हुआ होता है लेकिन आपको पता है कि इस स्वास्ते के लिए हानिकारक होने के साथ साथ सीमिन में cadmium की मात्रा बढ़ा देती है और jink की मात्रा घर जाती है cadmium sperm के dna को नर्स्ट करके sperm count को कम कर देता है alcohol alcohol भी sperm की quality पे असर डालता है stress stress बहुत तरनाव में रहने के कारण आपके खून में हार्मोन की मात्रा पर असर पड़ता है जिस से sperm बनने की प्रक्रिया प्रभावित हो जाती है pollution प्रदूशन आपको जानकर आश्चेर होगा कि प्रदूशन भी sperm की quality और count पर असर डालता है इसलिए जादा देर तक प्रदूशित वातावरण में नहीं रहना चाहिए कुछ medicines भी ऐसी होती है जिनका लगातार सेवन करने से sperm count कम हो जाता है मोटापा पुर्शों में मोटापा भी sperm count कम होने का कारण बनता है Diabetes Diabetes के कारण sperm के DNA खराब होने की संभावना दोगनी होती है Diabetes का असर sperm की quality और quantity दोनों पर पड़ता है साथ ही कुछ sexual diseases भी sperm count के कम होने के लिए जिम्मेवार होती है कई बार कुछ hereditary diseases भी इसका कारण बनती है Sperm count बढ़ाने के लिए अच्छा खान पान लेना चाहिए Diet में जिंक और vitamins B6 की मात्रा जिन चीजों में जादा हो वो जरूर ले अंडे, मचली और strawberry जिंक का अच्छा स्त्रोत हैं इसके अलावा अक्खरोट रोज खाना चाहिए इससे भी sperm की quality बहतर होती है रोजाना exercise करें और तनाओ मुक्त रहें कुछ घरेलू उपाए जिनके त्वारा भी आप स्पर्मकॉन को बढ़ा सकते हैं चार से पाँच बादाम राद भर पानी में भिगा कर रखिए सुबह पीस कर महीन पेस्ट मिना लीजे और एक ग्लास दूद में डाल कर उबाल लीजे और इसमें एक चमच देसी घी और मिश्री डाल कर रोच पीजिए दूसरा शतावरी, अश्वगंदा और सफेद मूसली इन सब को मिला कर एक पाउडर त्यार कर लीजे तीनों की मात्रा बराबर लीजे इस मिश्रण को सुब़े शाम तीन तीन ग्राम की मात्रा में एक ग्लास दूद से लीजे तीसरा, एक चमच शहद में इतनी ही मात्रा में प्याज कर रस और अद्रक कर रस मिला कर पीजिए इन में से कोई भी उपाई आप अपनाईए ये उपाई आपको फाइदा पहुचाएंगे साथ ही योग का सहारा लीजे रोजाना भस्तर का प्राणायाम, हलासन या सूर्य नमस्कार, धनुरासन करिए इससे प्रजरन चमता और शुक्रानों की संख्या बढ़ाने में मदद मिलती है उम्मीद है ये वीडियो आपके तकलीफ को दूर करने में कुछ हद तक मददकार होगा अगर आपको ऐसा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को लाइक करिए और लोगों के साथ उनके फायदे के लिए शेयर करिए